रदे रदे मित्रों, आज अब आपके लिए यहां पर लेकराएं हैं भगवती गीता दोस्तों भगवती गीता देवी पुरान नामक उपुरान के अंतरगत समाहित है उपुरान होते हुए भी देवी के भगतों में चिरकाल से देवी पुरान का बहुत प्रचार रहा है और संभवत इसी कारण इसका एक नाम महाभागवत भी है उलेकनी है कि उक्त देवी पुराण प्रिसिद्ध देवी भागवद महापुराण से सर्वता भिन एक ग्रंथ है देवी पुराण के अध्याय 15 से 19 तक कुल पाच अध्यायों में श्री भगवती गीता विस्तृत है इसे ही पारवती गीता भी कहा जाता है पारवती जी ने अपने पिता गिरीराज हिमाले के प्रती ब्रह्म विद्या का उपदेश किया है जिसे जानने मात्र से प्राणी ब्रह्म सुरूप हो जाता है जो मिनुष्य इसका पाठ करता है उसके लिए मुक्ती सुलब हो जाती है सती जिस प्रकार अपने पूर्णावतार में पारवती रूप से मैना के गर्व में आई उस कथा को कृपा पूर्वक बताएं। पर्मिश्वर यग्यपी उन जगदंबा के जन्म करमाद की कथा अनेक पुराणों में सुनी गई है तथा ग्यात भी है तथा भी उसे मैं आप से ठीक तरह से सुनना चाता हूँ क्योंकि आप इस वृत्तांत को ठीक ठीक जानते हैं। महामते महादेव इसलिए कृपा करके विस्तार पूर्वक वह कथा कहें। स्वयम मैना के गर्व में आई तदरंतर देवी मैना ने शुब दिन में कमल के समान मुखवाली सुन्दर प्रभावाली जगन माता भगवती को पुत्री रूप में जन्म दिया। मुनिवर उस समय सर्वत्र पुष्प व्रष्टी होने लगी। दसो दिशाओं में प्रकाश फैल गया और सुगंदित वायू बहने लगी। जब परवत राज ने सुना कि उनके यहां सुन्दर कन्या ने जन्म लिया है जो करोडों मध्यान कालीन सूरिके समान तेजस्विनी, तीन नेत्रों वाली दिव्व सुरूपा, बड़ी बड़ी आखों वाली आठ बुजाओं से युक्त और मस्तक पर आर्धचंद्र को धा कारण किये हुए है, तो उन्होंने जान लिया कि सुप्षमा पराप्रकृति नहीं, अपनी लीला से उनके यहां अवतार ग्रहण किया है, उन्हें उन्होंने हर्शित होकर ब्रामणों को प्रचुर धन, वस्त्र और हजारों दुधारु गवय प्रदान की, तत्पश्यात वे बंदु बांदवो सहित शीग्रही करन्या को देखने पहुचे। गिरीराज को आया जानकर मैना ने उनसे कहा हिराजन अपनी कमल नेनी पुत्री को देखिए, यह हम दोनों की तपस्या का फल है, और सभी प्राणियों के कल्यान यह तो प्रकट हुई है। तब गिरीरा वे देवी से कहने लगे। हिमाले बोले हे माता हे विशालाक्षी इस विलक्षन विचत्र रूप में आप कौन है। हे पुत्री मैं आपको नहीं जान पा रहा हूँ, मुझे यथावत अपना व्रतांत बताईए। श्री देवी बोली परमेश्वर शिव की आश्रिता, मु मैं ही ब्रहमा विश्णू और महेश आदि की जन्मदात्री हूँ और श्रिष्टी स्थिती विनाश का विधान करने वाली मुक्तिदाईनी जगदंबिका हूँ। मैं सबकी अंतरात्मा के रूप में स्थित हूँ और संसार समुद्र से उधार करने वाली हूँ। मुझे न कि ययोगों में अपना सौभागी मांता हूँ। मैं आपका यह देख लिया अब आप पराधपर भगवती का दिव शिवपर्यादूनुद्स शेक्रपापूर्वक शीग्रही दिखाएं। हे विश्वेश्वरी आपको नमश्कार है। श्री देवी बोले, पिता जी मैं आपको दिविचक्षु प्रदान करती हूँ जिससे मेरे एश्वर इशाली रूप के दर्शन करके आप अपने रिदें का संशे मिटा लीजिए और मुझे ही सर्व देव मही समझी है। श्री महादेव बोले, ऐसा कहकर गिराज हिमवान को दिविद्रिष्टी प्रदान करके जगदंबा ने अपने अलौकिक माहिश्वर सुरूप के दर्शन कराए। अनक और उग्र था, उनके पांच मुख और तीन नेत्र थे तथा उन्होंने सर्प का यग्यों पवीत धारण कर रखा था। इस प्रकार व्याग्र चर्म को धारण किये हुए तता शेष्ट सर्पों की आबूशर से सुशोभित उनके उस रूप को देख करके हिमवान बड़े चकित हुए। तब उनकी मा मैना ने कहा कि मुझे अपना दूसरा रूप दिखाईए। तब जगदंबा ने अपने उस माहिश्वर सुरूप को तिरोहिद करके तक्छड ही दूसरा रूप प्रकट किया। मुनिश्रेष्ट उस सनातनी विश्वरूपा जगदंबा की आभा शरतकाल के चंड्रमा के समान थी। सुन्दर मुकुट से उनका मस्तक प्रकाशमान था। वे हातों में शंक, चक्र, गदा और पद्म धारन किये हुए थी। उनके तीन सुन्दर नेत्र थे। उन्होंने दिव वस्त्र माला और गंधानुबे पंधारन कर रखा था। वे योगींद्र वरंद से वंदनी थी और उनके चरण कमल अति सुन्दर थे। तथा अपने हाथ, पैर, आख, मुझ, सर, आदे दिव विग्रह से वे सभी दिशा वे वे बोले। हिमाले बोले माता, आपका ये शेष्ट रूप भी परम एश्वरे से संपन्न है। जिसे देखकर मैं चकित हूँ, मुझे तो कोई अन्न ही रूप दिखाए। परमेश्वरी आप जिसकी आश्रे हैं वह व्यक्ति निश्य ही अशोची और धन्न है। मा, कृ पूर्वक मुझे पर अनुग्रह करें, आपको बारम बार नमस्कार है। श्री महादेर जी बोले अपने पिता परवत राज की द्वारा ऐसा कहने पर जगदंबा पारवती ने अपने उस रूप को भी समेट कर एक दिव्यरूप धारण किया। नील कमल के समान सुन्दर श अक्तियंत हर्श पूर्वक ब्रहमा विष्टों तथा शिव सुरूपा सर्वदेव मई उन आधिशक्ति जगदंबा का इस स्त्रोत से स्तवन करने लगे। हिमाले बोले हे माता आप प्रसन्न हो। आप परम शक्ति हैं आप में सब कुछ सन्नहित है। आप ही इस चराचर ज आप ही ब्रहमा विष्टों और महेश हैं और आप ही पराशक्ति हैं। आप अचिन तलीला का वनन आपकी भला मैं कैसे करूं जिसका ब्रहमा दी भी पाज नहीं पा सकते। हे विश्वेश्वरी आप ही स्वाहार रूप से सब्देताओं की त्रप्तिकारिका, स्वधार रूप से पितरों की त्रप्तिका कारण और महादेव प्रिया हैं। आप ही हव्य और कव्य हैं। आप ही नियम, यग्य तप और दक्षिना है। आप ही स्वरगादी दोखों को प्रदान करने वाली हैं। तिथा समस्थ कर्मों का फल प्रदान करने में आप ही समर्ध है। हे महादेवी आपको प्रणाम है मौता जिस आपके पर से भी परतर सुक्ष्मितम रूप का योगिजन शुद्ध ब्रहम के रूप में वर्णन करते हैं शिवे वह आपका मोहक रूप मन और वानी के लिए अगम्य और त्रेलोके का मूल कारण है हे वर्णाईनी भगवती मैं आपको भक्ति पूर्वक पडाम करता हूँ हे विश्वेश्वरी मेरी रक्षा करें जगदंबे आप शहस्त्रों उदियमान सूरियों के समान आभा वाली आठ बुजाओं से युक्त विशालनेत्रों वाली एवं मस्तक पर चंडरेखा से सुशो है तथा आप कल्यान कारणी ने लीला पूर्वक स्वयमी मेरी घर में जन्म लिया है उदियमान करूणों चंडरमाओं की शीतल कांती से युक्त नैनों वाली त्रिनेत्रा बाल सुरूपा आप भगवती जगनमाताकों में वक्ति पूर्वक परणाम करता हूँ आप प्रसं के लिए भै उत्पन करने वाले पांच मुख कमलों और भयानक तीन नैनों से आप सुशोबित है अर्धिचंद्र सहित जटा जूट को अपने मस्तक पर धारण कर रखा है हे शरंडातरी हे विश्वजरनी आपको भक्ति पूर्वक मैं परणाम करता हूँ अंबिके आप प्रसंद हो भवानी कोटी शर्चंद्र के समान उज्वल रूप और दिव्य वस्त्रा भरनों से आप सुशोबित है आपका जगन मोहन रूप चार दिव्य भुजाओं से प्रसंद हो दुर्गे जलधर की आभा युक्त नवीन और खिले हुए कमल की समान उज्वल नेत्रवाला आपका रूप अपनी कांति से विश्व को विमोहित करने वाला है आपके मुख पर मुस्कान सुशोबित है आपके गले में वनमाला और अंगों पर रत्म जटित अं कि मैं आपको भक्ति पूर्व कुडाम करता हूं हे अंबिके कृपा करके अब आप प्रसंद हों हे जगदंबे आपके विश्वात्मक रूप और गुड को सर्वात्मना वर्णन करने में तीन लोकों में देवता अत्वा मनुश्य कोई भी सक्षम नहीं है फिर मैं अल्पम आपको नमश्कार है आज मेरा जणम और तप सफल हुआ जो пять जननी आप मेरी पुटरी के रूप में आई मा में धन्य और कृता थ हुआ जो की आपने नत्या प्रकटी होकर भी अपनी लीला से पुत्री भाव से मेरे घर में जन मिलिया। मैं मैना के भागे की भी क्या सराहना करूं जिने अपने सैकडो जन्मों के अरजित पुन्य के प्रभाव से त्रिलोक जननी की भी जननी होने का सौभागे मिला। श्री महादेर जी बोले मुने इस प्रकार गिरीराज हिमाले के द्वारा प्राथना करने पर पर्वत राज पुत्री सहसा पूर्व के समान सुन्दर रूप में हो गई मैंना भी ये देखकर चकित हुई और अपनी पुत्री को ब्रहम सुरूपिनी जानकर गदगद वाने से भक्ति पूर्वक ऐसा कहने लगी मैंना बोली माता जगदंबिका मैं ना तो आपकी स्थूति ही जानती हूँ और ना ही भक्ति फिर भी आप अपने करुणा में सभाव के कारण मुझ पर कृपा करती रहें आप ही इस संसार की स्ष्ष्ट करती हैं आप ही सभी कर मुका फल्पदान करती हैं आप ही सभी का आधार हैं और आप ही सभी को व्याप्त करके स्थित रहती हैं श्री देवी बोली माता आपने और पिता जी ने उग्रतपस्या से मुझ परमेश्वरी को पुत्री रूप में पाने के लिए आराधना की आप दोनों के उस तपका फल देने के लिए ही लीला पूर्वक मैंने निट्या प्रकटी होकर भी हिमाले के द्वारा आपके गर्व से जन मिलिया श्री महादेव जी बोले मुनिशिष्ट तबगिरी राज हिमाले ने उन देवी को बारंबार प्रणाम करके हाथ जोड़कर ब्रहम विज्ञान की जिग्यासा की हिमाले बोले हे मा आप बड़े भागी से मेरी पुत्री की रूप में आई है यह आपकी लीला ही है क्योंकि आप ब्रहमादी देवगण और योगियों के लिए भी अगम्य और दुरगम है हे महेश्वरी मैं आपके चरण कमलो की शरण में हूँ मा क्योंकि आप काल की भी काल है इसलिए आपको लोग महा काली कहते हैं आप मुझे कृपा पूर्वक उस उत्तम ब्रहम विद्या की सिक्षा दें जिससे मैं इस अपार संसार सागर को सरलता पूर्वक पार कर जाओ श्री पार्वकी जी बोली पिताजी महामते सुनिए मैं उस योग का सार बताती हूँ जिसके जानने मात्र से प्राणी ब्रहं सरू को जाता है सद्गुरु से मेरे मंत्र को ग्रहन करके स्थिर्चित हो करके साधक को शरीर, मन और वानी से मेरा ही आश्रे ग्रहन करना चाहिए मुक्ष को चाहिए कि वह मेरे में ही चित और प्राण को लगाए रखे ततपश्यात ततपर्ता पूर्वक प्यरे राम का जब करता रहे मेरी गुण और लीला कथाओं के श्रवण में लगा रहे वह मुझसे वातालाब करने वाला हो और मुझसे शाश्वत संबंद बनाए रखे तता राजेंडर वह उत्तम साधक मेरी भक्ति में परायंड होकर अपना चित मेरी पूजा के प्रती अनुरक्त रखे उसे शुती तथा स्मृति में बताए गए अपने वर्णाश्रम धर्म के अनुसार विदिविदान से मेरा पूजन और यग्यादी संबंद करना चाहिए सबी यग्यतप और दान से मेरी ही अर्चना करनी चाहिए ज्यान से मुक्ति होती है और भक्ति से ज्यान होता है धर्म से भक्ति का उदै होता है और यग्य यज्यादी कर्म के ही रूप है इसलिए मुक्षार्थी को धर्म रूपी यज्यार्चन आदि के लिए मेरे इस रूप का आश्रे लेना चाहिए पिता जी सभी आकारों में एक मात्र मैं ही विद्यमान हूँ और स्वर्ग के देवता मुझ सचितानंद रूपा के अंश से ही उत्पन नहें इसलिए वेदोक्त सभी कर्मों से भक्ति पूर्वक्त मेरा ही अर्चन करना चाहिए बुद्यमान व्यक्ति को अन्य कोई भी विचार नहीं करना चाहिए इस प्रकार अनासक्त भाव से कर्मों को संबन करके विशुद्ध अंतह करण वाले मोक्षार्थी साधक को आत्मग्यान की प्राप्ति में निरंतर प्रियत पशील होना चाहिए पुत्र मित्रादि से संबन्दों में अनासक्त होकर वेदानतादी शास्त्रों के अभ्यास में दत्चित रहना चाहिए ऐसे साधक को काम प्रोदादी विकारों का तथा सभी प्रकार की हिंसा का पून रूप से त्याग करना चाहिए ऐसा करने से उसे निसंदेह पराविद्या का ग्यान प्राप्त हो जाता है महाराज जब इस आत्मा की प्रत्याक्षान भूती होती है उसी एक्षड मुक्ती हो जाती है यह निश्चित सत्य की बात मैं आपके लिए बता रही हूँ किन्त पिताजी मेरी भक्ती से विमुक पुराणियों के लिए ये प्रत्यक्षान भूती अत्यंत दुरलब है इसे लिए मुक्ष सादकों को यतन पूर्वक मेरी भक्ती में ही सनलगन रहना चाहिए हे महराज आप भी मेरे बताए अनुसार करेंगे तो संसार के सभी दुखों से कभी भी बाधित नहीं होंगे इति श्री देवी पुराणे भग्वती गीतायाम श्री पार्वती हिमालय समवादे प्रत्मो अध्याय है नमो नारायन